नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे टीचर्स डे सेलिब्रेशन। देखिए, परीक्षा में अक्सर पूछा जाता है कि टीचर्स डे सेलिब्रेशन आपने किस प्रकार से किया, इसके बारे में एक रिपोर्ट तैयार कीजिए या एक पैराग्राफ लिखिए या फिर कह सकते हैं एक राइटअप लिखिए, लेख लिखिए, तो आपको किस प्रकार से लिखना होगा। देखिए, क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आएगा और आंसर आप इस प्रकार से लिखेंगे, तो आंसर को हम ट्रांसलेट के माध्यम से बताने वाले हैं, लेकिन पहले हम अच्छे से क्वेश्चन को समझ लेते हैं। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, राइट आर रिपोर्ट, एक रिपोर्ट हमें लिखनी है इन अबाउट 80 टू 100 वर्ड्स, 80 से 100 शब्दों में हमें लिखना है और इन your school magazine, जो स्कूल की पत्रिका होती है उसमें छपवानी होगी, तो ये रिपोर्ट हमें 80 से 100 शब्दों में लिखनी होगी। देखिए यहाँ वर्ड लिमिट आपको परीक्षा में हो सकता है 150 से 200 आ जाए, तब भी यही आप लिखेंगे। और फिर आगे देखिए डिस्क्राइबिंग यानी वर्णन करते हुए, अब किसके बारे में वर्णन करना है, द सेलिब्रेशन, आपने सेलिब्रेशन किया है ऑफ द टीचर्स डे का, जो शिक्षक दिवस है उसको आपने किस प्रकार से मनाया है, तो उसके बारे में वर्णन करते हुए एक रिपोर्ट तैयार करनी है। फिर देखिए आगे कहा गया है यूज द फॉलोइंग डिटेल्स, यानी कि उपयोग कीजिए निम्नलिखित डिटेल्स का आपको उपयोग करना है। नीचे ये डिटेल्स दी गई हैं। देखिए डेट ऑफ फंक्शन, मतलब जो समारोह है, जो फंक्शन है उसकी डेट आप बताएंगे कि कितने तारीख को टीचर्स डे रखा गया। ये तो पता है सबको कि 5 सितंबर को मनाया जाता है, तो ये बताना तो पड़ेगा। फिर चीफ गेस्ट के बारे में बताएंगे, मुख्य अतिथि कौन थे, उन्होंने क्या किया, इनके बारे में हमें बताना पड़ेगा। फिर ऑनरिंग, ऑनरिंग करना यानी सम्मान करना ऑफ द टीचर्स यानी शिक्षकों का सम्मान किया गया, और बाय द स्टूडेंट्स जो छात्र होते हैं उनके द्वारा जो है शिक्षकों का किस प्रकार से सम्मान हुआ है उसके बारे में बताना है। फिर देखिए वेलकम स्पीच हुआ है, मतलब एक स्वागत भाषण कह सकते हैं, सबका मंच से स्वागत करते हैं कि आइए पधारिए और अपना स्थान ग्रहण कीजिए, तो ये वेलकम स्पीच कहलाता है। और फिर देखिए स्पीच बाय अ टीचर, और कोई एक ऐसे शिक्षक होंगे जिनके द्वारा भाषण दिया गया होगा। फिर थैंक्स बाय द स्टूडेंट्स, जब जी अंत होता है, समारोह बिल्कुल खत्म हो जाता है, तब जो है सभी छात्र जो है धन्यवाद करते हैं शिक्षकों का। तो देखिए क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से होगा। अब देखिए आंसर हमारा इस प्रकार से बनेगा, टीचर्स डे सेलिब्रेशन हेडिंग डालेंगे और इसके बाद इतनी लाइनें आपको लिखनी पड़ेंगी। अब देखिए यहाँ पे हम इन लाइनों को ट्रांसलेट के माध्यम से बहुत आसान तरीके से बताने वाले हैं, तो ध्यान से समझना।
तो देखिए, सबसे पहले आपको हेडिंग लिखनी है टीचर्स डे सेलिब्रेशन। इसके बाद पहला वाक्य हमने लिखा, पांच सितंबर जो है पूरे देश भर में शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है, ये बात सबको पता है। इस वर्ष जो है शिक्षक दिवस जो है बड़ी उमंग के साथ हमारे स्कूल में मनाया गया और स्कूल का जो असेंबली हॉल होता है, सभा कक्ष कहते हैं जिसे, तो उसमें इसकी व्यवस्था की गई, इसको अरेंज किया गया और जितने भी रिटायर्ड टीचर होंगे उनका कलेक्टर के द्वारा सम्मान किया गया। अब देखिए कलेक्टर यहाँ पे आए होंगे, उन्हीं कलेक्टर को मुख्य अतिथि आप बना सकते हैं। फिर आगे क्या हुआ, करीब शाम तीन बजे जो फंक्शन था वो शुरू किया गया और फिर जो आपके स्कूल के जो प्राचार्य होंगे उनने शिक्षकों का जो भी मुख्य अतिथि बनाए गए होंगे उनका और जो भी अन्य अतिथि होंगे उनका सबका उनने स्वागत किया है। फिर आगे क्या हुआ, कलेक्टर ने जो है शिक्षकों को माला पहनाई, क्योंकि कलेक्टर जो है शिक्षकों का सम्मान कर रहे हैं और माला पहनाने के साथ साथ क्या किया, उनके लिए शॉल और श्रीफल जो है भेंट स्वरूप देते हैं। फिर आगे देखिए कलेक्टर अपने भाषण में क्या कहते हैं, शिक्षक राष्ट्र के निर्माता है। और फिर आगे बताया गया है कि अंत में क्या होता है, राष्ट्रगान का गायन करते हैं और जो फंक्शन चल रहा था उसे समाप्त कर देते हैं। तो देखिए इतनी लाइनें हम अब ट्रांसलेट करने वाले हैं, तो ध्यान से समझना। पहले तो हम इनके कठिन मीनिंग को देख लेते हैं कि कौन कौन से ऐसे वर्ड आए हैं जो कठिन हैं। तो देखिए पहली लाइन देखें तो पांच सितंबर को फाइव सितंबर कहेंगे और पूरे देश भर में यानी ऑल ओवर द कंट्री यानी पूरे देश भर में, ध्यान रखना। और भर में के लिए क्या कहते हैं, ओवर कहते हैं, और ऑल यानी पूरे और कंट्री यानी देश होता है। तो ऑल ओवर द कंट्री यानी पूरे देश भर में टीचर्स डे यानी शिक्षक दिवस और के रूप में एज होता है, एज यानी के रूप में, और मनाया जाता है। देखिए मनाना को सेलिब्रेट कहते हैं, इतना तो आपको पता होगा। और सेलिब्रेटेड जो होता है इसका सेकेंड और थर्ड फॉर्म। और फिर देखिए इस वर्ष यानी दिस ईयर होता है, इस वर्ष टीचर्स डे यानी शिक्षक दिवस। अब ग्रेट यानी बड़ा और इंथुजियाज्म कहते हैं, तो ध्यान रखना ये स्पेलिंग है इंथुजियाज्म और ग्रेट मतलब बड़ी, तो इकट्ठा पूरा वर्ड आप याद रख लें। ग्रेट इंथुजियाज्म का मतलब है बड़ी उमंग, विथ यानी के साथ, और अवर स्कूल मतलब हमारे स्कूल की बात कर रहे हैं, इन मतलब में, और मनाया गया यानी सेलिब्रेटेड हो जाएगा। तो देखिए अभी तक केवल हमें एक ही वर्ड कठिन मिला है, ग्रेट इंथुजियाज्म। और फिर इसके आगे देखते चलते हैं और कौन से वर्ड कठिन है। एटी यानी इसे हो जाएगा स्कूल के, स्कूल कहेंगे, ऑफ यानी के असेंबली हॉल यानी जो सभा कक्ष होता है। और फिर जो है, लेकिन इंग्लिश में तो असेंबली हॉल ही लिखेंगे। और इन यानी में अरेंज करना, इंग्लिश वर्ड लिखा है यानी व्यवस्था की गई, तो अरेंज्ड हो जाएगा इसका सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म, तो अरेंज हो जाएगा। फिर आगे देखिए, आगे कहा गया है सभी रिटायर्ड शिक्षकों का, यानी ऑल रिटायर्ड टीचर्स हो गए, ऑल रिटायर्ड टीचर्स यानी सभी रिटायर्ड शिक्षकों का।
फिर कलेक्टर के द्वारा, तो कलेक्टर को कलेक्टर वाई यानी के द्वारा सम्मान किया गया। अब ध्यान देना, सम्मान के लिए यहाँ पे जो क्वेश्चन में आया था ऑनरिंग शब्द आया था, आया था ना, तो यहाँ पे अच्छे से आप याद रखें H O N O R E जो ऑनर होता है इसका मतलब होता है सम्मान करना, और ऑनर्ड जो होता है इसका सेकंड और थर्ड फॉर्म होता है। फिर आगे देखिए करीब शाम तीन बजे, देखिए शाम के तीन बजे को हम क्या लिखते हैं, थ्री पी एम लिख देते हैं। तो यहाँ पे शाम को अलग से नहीं लिखते, तो यहाँ पे थ्री पी एम का मतलब शाम के तीन बजे, और अबाउट यानी करीब, करीब या लगभग के लिए अबाउट लिखा गया है, और बजे के पहले हमेशा एट लगाते हैं, तो यहाँ एट लगा के, एट लगा के अबाउट थ्री पी एम हो जाएगा। और फिर फंक्शन को फंक्शन ही कहेंगे, और शुरू किया गया यानी कि स्टार्ट होता है शुरू करना, स्टार्टेड सेकंड फॉर्म हो जाएगा। फिर आगे देखिए हमारे प्राचार्य ने मतलब अवर प्रिंसिपल, उनने क्या किया, जितने भी टीचर्स थे और चीफ गेस्ट थे एंड अदर गेस्ट जो होंगे उन सब का वेलकम किया है, मतलब स्वागत किया। ये तो सभी वर्ड आपको पता है। फिर आगे देखिए कलेक्टर ने क्या किया, तो यहाँ द कलेक्टर, कलेक्टर ने शिक्षकों को यानी टीचर्स को और फिर माला पहनाई। अब माला पहनाना के लिए ध्यान रखना गारलैंड होता है, तो यहाँ पे गारलैंड का मतलब माला भी होता है और माला पहनाना भी होता है, और गारलैंडेड इसका सेकंड और थर्ड फॉर्म होता है, ध्यान रखना। फिर आगे देखिए एंड उनके लिए, उनके लिए यानी कि जितने भी टीचर्स हैं उनकी बात हो रही है, तो यहाँ पे देम कहेंगे और टू देम यानी उनके लिए, तो टू देम यानी उनके लिए सॉल एंड श्रीफल, इंग्लिश में यही के यही वर्ड, और उपहार भेंट किए हैं। देखिए भेंट स्वरूप कोई चीज देना ये प्रेजेंट कहलाता है, तो ध्यान रखना प्रेजेंटेड सेकंड फॉर्म होता है और थर्ड फॉर्म होता है। तो प्रेजेंटेड यानी उपहार भेंट किए। और फिर आगे देखिए अपने भाषण में, मतलब हिज यानी अपने, और स्पीच कहते हैं भाषण को, इन यानी में, तो इन हिज स्पीच अपने भाषण में कलेक्टर ने कहा यानी कि से होता है कहना, से का सेकंड फॉर्म सेड। और जो टीचर हैं, अब राष्ट्र को पता होगा नेशन कहते हैं, नेशनल तो सुना होगा ना, नेशनल का मतलब राष्ट्रीय होता है, लेकिन राष्ट्र को नेशन कहते हैं, तो नेशन का मतलब होता है राष्ट्र। और निर्माता, देखिए यहाँ पे बिल्ड क्रिया का मतलब निर्माण करना होता है, लेकिन बिल्डर जो होता है निर्माता को कहा जाता है, तो यहाँ पे बिल्डर आप याद रखेंगे। और यहाँ पे शिक्षक राष्ट्र के निर्माता हैं, बहुवचन है, इस वजह से बिल्डर्स हो जाएगा। और फिर इसके बाद देखिए फंक्शन को, तो द फंक्शन, राष्ट्रगान को सबके लिए पता होना चाहिए, नेशनल एंथम कहते हैं। और फिर गायन करना यानी कि सिंगिंग कह सकते हैं, सिंगिंग आफ्टर यानी के बाद, और समाप्त किया गया। अब देखिए समाप्त करना, यदि कोई फंक्शन को समाप्त करते हैं तो हम कह देते हैं ओवर, ठीक है, तो ध्यान रखना कह देते हैं कि ओवर हो गया यानी कि खत्म हो गया, समाप्त हो गया, तो समाप्त किया गया को ओवर लिखा गया। तो कितने वर्ड लिखे गए हैं, कोई ज्यादा कठिन वर्ड नहीं लिखे गए हैं। तो ध्यान देना कौन कौन से वर्ड हमने देखे। एक तो देखा हमने कि ग्रेट इंथुजियाज्म देखा यानी बड़ी उमंग, एक ऑनर देखा सम्मान करना के लिए, और थ्री पी एम शाम के तीन बजे को कहा गया था, लेकिन यहाँ पे अबाउट और एट पहले लगाते हैं बजे के पहले, तो एट फिर अबाउट थ्री पी एम हो जाएगा, और फिर इसके बाद गार्लैंड यानी माला पहनाना था, सेकंड फॉर्म गार्लैंडेड था, और प्रेजेंटेड यानी उपहार स्वरूप कोई चीज देना होता है, नेशन यानी राष्ट्र होता है, और निर्माता को बिल्डर्स कहते हैं, और ओवर यानी समाप्त किया गया या खत्म किया गया। तो देखिए अब पहली लाइन यदि हम देखें पांच सितंबर यानी कि फिफ्थ सितंबर, और फिर मनाया जाता है, प्रेजेंट सिंपल है लेकिन उसका पैसिव वॉइस है, तो इज एम आर और फिर थर्ड फॉर्म सहायक क्रिया। तो यहाँ पे फिफ्थ सितंबर इज सहायक क्रिया और फिर सेलिब्रेटेड मनाया जाता है एज के रूप में, टीचर्स डे के रूप में, और फिर ऑल ओवर द कंट्री यानी कि पूरे देश भर में। तो यहाँ पे फिफ्थ सितंबर इज सहायक क्रिया सेलिब्रेटेड मनाया जाता है एज के रूप में, टीचर्स डे के रूप में, ऑल ओवर द कंट्री यानी पूरे देश भर में। और फिर क्या हुआ, दिस ईयर यानी इस वर्ष, दिस ईयर यानी इस वर्ष जो टीचर्स डे है, शिक्षक दिवस जो है, बड़ी उमंग के साथ हमारे स्कूल में मनाया गया। देखिए पास्ट सिंपल है लेकिन पैसिव वॉइस है, तो यहाँ पे वाज वर और थर्ड फॉर्म होगा। तो यहाँ पे देखिए दिस ईयर इस वर्ष जो है टीचर्स डे वाज सेलिब्रेटेड मनाया गया, इन अवर स्कूल हमारे स्कूल में मनाया गया, विथ यानी के साथ। और फिर बड़ी उमंग के लिए हमने कौन सा वर्ड बताया है, ग्रेट इंथुजियाज्म बताया है, तो ग्रेट इंथुजियाज्म लिखा हमने। तो दिस ईयर इस वर्ष जो है टीचर्स डे वाज सेलिब्रेटेड किया गया इन अवर स्कूल और विथ ग्रेट इंथुजियाज्म। फिर आगे देखिए इसे स्कूल के असेंबली हॉल में अरेंज किया गया। इसे का मतलब है इट कह सकते हैं, यानी टीचर्स डे की बात हो रही है, तो इसे जो है अरेंज किया गया, ये भी पैसिव वॉइस बनेगा। तो यहाँ पे फिर हम इट के साथ वाज सहायक क्रिया लगा के थर्ड फॉर्म अरेंज्ड, तो इट वाज अरेंज्ड इसे जो है अरेंज किया गया यानी उसकी व्यवस्था की गई है इन यानी में, और फिर कहाँ पे the assembly hall, the assembly hall of the school. तो it was arranged, it was arranged in the assembly hall of the school. फिर आगे देखिए क्या हुआ कि यहाँ जितने भी रिटायर्ड टीचर्स थे, तो all the retired teachers, all the retired teachers उन सबका सम्मान किया गया, ये फिर पैसिव वॉइस है, लेकिन यहाँ पे रिटायर्ड टीचर्स हैं, इस वजह से आपको वर सहायक क्रिया लगानी पड़ेगी। पास्ट सिंपल फिर है तो लेकिन यहाँ पे वर सहायक क्रिया लगाएँगे तो ऑल द रिटायर्ड टीचर्स वर सहायक क्रिया और ऑनर्ड यानी सम्मान किया गया। ऑनर्ड यहाँ पे हमने बताया था ना कि ऑनर का मतलब जो होता है सम्मान करना, ऑनर्ड लिखा गया, सम्मान किया गया, और फिर बाय द कलेक्टर यानी कलेक्टर के द्वारा सम्मान किया गया। फिर आगे देखिए क्या होता है कि करीब शाम तीन बजे, यानी एट लगा के लिखना है, एट लगा के हमेशा बजे के पहले एट लगाते हैं, तो at about three P M, at about three P M, और फिर फंक्शन शुरू हुआ, यानी कि कह सकते हैं द फंक्शन स्टार्टेड यानी शुरू हुआ। देखिए यहाँ पे एट लगा के लिखना, एट अबाउट थ्री पी एम और फिर द फंक्शन स्टार्टेड यानी शुरू हुआ। फिर आगे देखिए क्या कहा गया है कि यहाँ पे जो अवर प्रिंसिपल हैं, हमारे जो प्राचार्य हैं, उनने क्या किया है, शिक्षकों का यानी टीचर्स का जो चीफ गेस्ट होते हैं, मुख्य अतिथि एंड अदर गेस्ट जो होते हैं, उन सबका स्वागत किया। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले सब्जेक्ट लिखा, सब्जेक्ट के बाद देखिए यहाँ पे सीधा पास्ट सिंपल है क्योंकि हमारे प्राचार्य ने जो है स्वागत किया। ऐसा नहीं, ऐसा कहते शिक्षकों का स्वागत किया गया तो ये पैसिव वॉइस होता, लेकिन जब कार्य करने वाला व्यक्ति मौजूद है वाक्य में, हमारे प्राचार्य ने स्वागत किया, मतलब स्वागत करने का काम प्राचार्य कर रहे हैं, तो ये एक्टिव वॉइस होता है। और एक्टिव वॉइस आपको पता है सब्जेक्ट के बाद सीधा सेकंड फॉर्म। तो अवर प्रिंसिपल, हमारे प्रिंसिपल ने वेलकम्ड किया है, और किन किन का वेलकम्ड किया है वो सब चीजें आपको लिख देना कि जितने भी टीचर्स हैं उनका और जो चीफ गेस्ट हैं एंड अदर गेस्ट हैं उन सब का जो है उन्हें वेलकम किया है। देखिए किसी का स्वागत करना होता है वेलकम, इस वजह से यहाँ का के लिए कोई शब्द नहीं लिखेंगे। तो अवर प्रिंसिपल, हमारे प्रिंसिपल ने वेलकम्ड किया है द टीचर्स का और फिर द चीफ गेस्ट का एंड द अदर गेस्ट जो है उन सब का जो है उन्हें वेलकम किया है। फिर आगे देखिए कलेक्टर ने जो है, अब यहाँ पे द कलेक्टर की हम बात करें, द कलेक्टर ने जो है गारलैंडेड माला पहनाई द टीचर्स, जो टीचर्स थे उनको माला पहनाई। यहाँ तक देखें पास्ट सिंपल है, the collector garlanded the teachers and और, और फिर क्या हुआ, अब यहाँ से थोड़ी सा अलग वाक्य ध्यान देना, तो एंड प्रेजेंटेड और जो है उपहार स्वरूप भेंट किए, प्रेजेंटेड सेकंड फॉर्म। अब क्या उपहार दिए हैं, शॉल एंड श्रीफल जो है टू देम यानी उनके लिए, तो एंड और जो है प्रेजेंटेड यानी उपहार स्वरूप भेंट किए, शॉल एंड श्रीफल और टू देम यानी उनके लिए। फिर आगे देखिए अपने भाषण में कलेक्टर ने कहा, हिज स्पीच यानी अपने भाषण की बात कर रहे हैं और इन यानी में, लेकिन प्रीपोजिशन लगाते हैं पहले तो इन हिज स्पीच अपने भाषण में द कलेक्टर, कलेक्टर ने, देखिए इन हिज स्पीच अपने भाषण में द कलेक्टर, कलेक्टर ने सेड यानी कहा। अब क्या कहा वो लाइन इन्वर्टेड कोमा के अंदर शिक्षक राष्ट्र के निर्माता हैं, यानी कि शिक्षक को टीचर्स कहते हैं तो टीचर्स लिखेंगे, फिर सहायक क्रिया इज एम आर में से आर सहायक क्रिया लगाएँगे तो द टीचर्स और फिर आर सहायक क्रिया और फिर निर्माता, राष्ट्र के निर्माता। देखिए बीच में के शब्द आता है तो ऑफ लगाते हैं, लेकिन उल्टा क्रम लिखते हैं, पहले निर्माता फिर ऑफ फिर राष्ट्र को लिखेंगे। तो निर्माता को द बिल्डर्स कहेंगे हम, the builders of the nation कहेंगे राष्ट्र के। तो यहाँ इन हिज स्पीच अपने भाषण में द कलेक्टर, कलेक्टर ने सेड कहा कि द टीचर्स जो शिक्षक हैं आर द बिल्डर्स हैं, वो निर्माता हैं, ऑफ द नेशन यानी राष्ट्र के निर्माता हैं। फिर आगे देखिए फंक्शन को राष्ट्रगान के गायन के बाद समाप्त कर दिया गया। तो द फंक्शन, द फंक्शन जो था उसे वाज ओवर कर दिया गया, वाज ओवर। देखिए यहाँ पे भी वैसे तो पैसिव वॉइस कहना चाहिए, लेकिन यहाँ बिना पैसिव, क्योंकि ओवर का मतलब खत्म, तो यहाँ पे बस जो फंक्शन था वो खत्म था या खत्म हो गया, समाप्त हो गया। The function was over after, after singing, गाने के बाद आफ्टर द सिंगिंग, सिंगिंग की गई है किस चीज की, ऑफ द नेशनल एंथम की। तो यहाँ पे द फंक्शन वाज ओवर, जो फंक्शन था वो समाप्त किया गया आफ्टर के बाद, द सिंगिंग गायन के बाद ऑफ द नेशनल एंथम। एक बार पूरा आंसर हम रिपीट कर लेते हैं। तो देखिए पहली लाइन क्या है, फिफ्थ सितंबर इज सेलिब्रेटेड, मनाया जाता है एज के रूप में, टीचर्स डे के रूप में, ऑल ओवर द कंट्री पूरे देश भर में। दिस ईयर इस साल the teachers day was celebrated मनाया गया इन अवर स्कूल हमारे स्कूल में, विथ के साथ, और फिर ग्रेट इंथुजियाज्म यानी कि बड़ी उमंग के साथ या बड़े उत्साह के साथ। और फिर it was, it was arrange से अरेंज किया गया इन द असेंबली हॉल में ऑफ द स्कूल, स्कूल के। फिर ऑल द रिटायर्ड टीचर्स जो हैं वर ऑनर्ड, उनका सम्मान किया गया बाय द कलेक्टर यानी कलेक्टर के द्वारा सम्मान किया गया। फिर एट लगा के टाइम लिखते हैं तो एट लगा के लिखा अबाउट थ्री पी एम और फिर द फंक्शन स्टार्टेड यानी शुरू हुआ। फिर क्या होता है कि जो अवर प्रिंसिपल हैं, हमारे जो प्राचार्य हैं, उनने वेलकम्ड किया है किन किन का, द टीचर्स का, चीफ गेस्ट का एंड द अदर गेस्ट का। देखिए यहाँ पे चाहें तो एक वाक्य आप लिख सकते हैं कि जो मुख्य अतिथि थे वो कलेक्टर थे या किसी और को बनाया गया था, तो ये लाइन आप लिख सकते हैं। यहाँ हमने भले ही नहीं लिखा है, तो अवर प्रिंसिपल ने वेलकम्ड किया है द टीचर्स, चीफ गेस्ट का एंड अदर गेस्ट का। और फिर जो है द कलेक्टर, कलेक्टर ने जो है गारलैंडेड माला पहनाई है, द टीचर शिक्षकों को माला पहनाई एंड और जो है प्रेजेंटेड उपहार स्वरूप भेंट किए हैं, शॉल एंड श्रीफल भेंट किए टू देम यानी उनके लिए। फिर आगे देखिए इन हिज स्पीच अपने भाषण में द कलेक्टर सेड कहा द टीचर्स आर सहायक क्रिया लगा के the builders of the nation शिक्षक राष्ट्र के निर्माता हैं। और फिर आगे क्या हुआ, the function was over, function को समाप्त किया गया। ओवर की जगह एंडेड भी आप लिख सकते हैं, तो the function was over after the singing of the national anthem.
तो देखिए इस प्रकार से आपको टीचर्स डे सेलिब्रेशन की रिपोर्ट लिखनी है या फिर पैराग्राफ या फिर राइटअप लिखना होगा। तो ध्यान देना इस आधार पे यदि कोई भी सेलिब्रेशन, बर्थडे सेलिब्रेशन पूछ लें आपने, बर्थडे किस प्रकार से मनाया, तो ऐसे ही तो वर्णन करते चलते हैं। तो ये अच्छे से आप कंप्लीट कर लेना। धन्यवाद।